दोस्तों, अगर आपके गुलाब के पौधे में भी अच्छी फ्लावरिंग नहीं हो रही है तो आज हम आपके लिए एक ऐसा fertilizer लेकर आए हैं जिससे आपके गुलाब के पौधे पर ढेरों सारे फूल भी आएंगे और इसमें कोई भी फंगस, कोई भी कीटाणु नहीं लगने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और हम आपको नर्सरी वाला fertilizer घर में ही आप इसका किस तरह से उपयोग कर सकते हैं, क्या-क्या स्टेप आपको इसमें fertilizer देने के अपनाने चाहिए, वो सभी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अपने गुलाब के पौधों को भी आप इसी तरीके से केयरिंग कर सकते हैं। तो fertilizer को आपको किस तरीके से इस्तेमाल करना है, कैसे कैसे आपको इसमें ग्रोथ करने के लिए चीज़ें का इस्तेमाल करना है और आप अपने घर पर ही इसमें fertilizer किस तरीके से बना सकते हैं, तो इन सभी के बारे में हम आपको वीडियो में बताने वाले हैं। आप वीडियो में देख रहे होंगे कि अगर आपका गुलाब का पौधा बरसात के मौसम में इस तरीके का हो गया है, सभी फूल पत्तियां झड़ चुके हैं और उसमें कोई भी ग्रोथ नहीं हो पा रही है, तो इस fertilizer से आप अपने गुलाब के पौधे को हरा भरा पाएंगे और सिर्फ 20 से 25 दिनों के बीच आपको ये गुलाब का पौधा इतना हरा भरा और फ्लावरिंग के साथ मिल सकता है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो अपने गुलाब के पौधे में जो भी आपके बरसात के मौसम में घास उग गई है उसे अब आपको निकाल लेना है। इस तरीके से साफ अपना गुलाब का पौधा कर लेना है। इसके बाद आपको लेनी है दो चौक। चौक में बहुत ही ज़्यादा कैल्शियम होता है और ये पौधे में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो इस तरीके से हम आपको नर्सरी वाला ट्रिक जो है बता रहे हैं। आपको दो चौक लेना है और थोड़ी-थोड़ी जगह पर इसे इस तरीके से मिट्टी में डाल देनी है, तोड़ना नहीं है। आप चौंक लीजिए और मिट्टी में थोड़ी गहराई में इन दोनों को थोड़ी थोड़ा बीज देकर डाल दीजिए। इसमें आपको क्या करना है, ये वाला जो लिक्विड fertilizer है आपको इसे बनाना है चाय की पत्ती से। किस तरीके से बनाना है, आपको पहली रात को अपनी चाय की पत्ती भिगो देनी है एक गिलास पानी में और अगली सुबह आपको लिक्विड fertilizer बनकर आपका तैयार हो जाएगा। उसको आपको दो गिलास पानी में ऐड करना है और अपने पौधे में दे देना है। उसके बाद आपको बरसात के मौसम में हल्का हल्का पानी ही देना है और आप देखेंगे कि 20 से 25 दिनों के बीच आपकी फ्लावरिंग इतनी अच्छी तरीके से हो जाएगी। आप देख सकते हैं वीडियो में, ये मैंने इसी तरीके से जो है अपना प्लांट उगाया है। ये मैं आपको 20 से 25 दिन के बाद दिखा रही हूँ और इस पर इतनी अच्छी तरीके से जो है fertilizer का इस्तेमाल करने से फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग एक बार ये चीज़ करके ज़रूर देखिएगा और आपको रिज़ल्ट बहुत अच्छा मिलने वाला है। तो ये दो चीज़ें हम आपको अपने ही घर पर जो है fertilizer बनाकर इस्तेमाल करना बताए हैं, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा और इस तरीके से अपने रोज़ प्लांट को हरा भरा और फंगस से दूर रखिएगा। आप देख सकते हैं कि इसकी जो है फ्लावरिंग कितनी अच्छी हो रही है। और आपको दूसरा स्टेप तीसरा स्टेप सॉरी कर, क्या करना है, अगर आपके गुलाब के फूल सूख गए हैं तो उसे हटा देना है। सूखे हुए गुलाब के फूलों को अगर आप हटा देंगे तो उसमें नए गुलाब के फूल की ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी और अपने हाँ एक और स्टेप कि अपने गुलाब के पौधे को आप हल्का हल्का जो है गुड़ाई करते रहिएगा। अगर आप लोग अपने गमले की अच्छी तरीके से गुड़ाई स्टार्ट कर देंगे तो आपके अच्छा फ्लावर्स देगा आपका गमला और हरा भरा फूलों से रहेगा। और इससे क्या होगा कि आपके गमले में ढेरों सारे इस तरीके से फूल आएंगे। तो ये आप तीन चीज़ें आप इस्तेमाल करके देखिए और हमें कमेंट करके बताइए कि आपका गुलाब का पौधा कितना अच्छा और हरा भरा हुआ है। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। जाते जाते चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।